जुलन गुस्वामी बहिला क्रिकेट में भारती तेज गेनबास का नाम बड़े सम्मां के साथ लिया चाता है महिला बड़े क्रिकेट इतिहास में सबसे ज़्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड जुलन गुस्वामी के नाम ही दर्स है आज तक उनसे ज़्यादा विकेट को कोई दूसरी गेनबास नहीं ले सकी जुलन के 30 गेनबास बनने की कहानी काफी रोचक है आज ही के दिन यानि 25 नवंबर 1982 को उनका चन्व हुआ पशिम बंगाल के नदिया जुले में 25 नवंबर 1982 को जन्मी जुलन गुस्वामी को 25 से क्रिकेट में दिल्चस्पी थी वो आसपास के लड़कों के साथ टेनिस पॉल से क्रिकेट कीली थी जुलन जब गेन फेकती तो बुकती बहुत धीमी रहती और लड़के उनका मसाख बनाते और उन्हें सर्फ बल्ले बाजी करने का ताना मारते जुलन ने लड़कों के साथ बराबरी के लिए खुद को मासिक और शारिक रूप से मस्बूत करने की ठान ली और यही से शुरू हो गई उनकी क्रिकेट यादरा जुलन को स्वामी जब 15 साल की थी तब क्रिकेटर बनने का खुआप देखती थी उस वक तक वह तै कर चुकी थी कि वह गेंदबास बनेगी और उनकी तेज रफतार गेंदबासी ने डुमेस्टिक क्रिकेटर्स के सिलेक्टर्स का ध्यान खीच लिया 1997 के महिला विश्वकप ने उनका टीम इंडिया के लिए खेलने का चिनोन बढ़ा दिया डुमेस्टिक क्रिकेट में तेज गेंदबासी थे तहल का मचाने वाली जोलन को पहली बार विमन्स नैशनल टीम में इंगलेंड के खिलाव जनवरी 2002 में वंडे सिरीस में मौका दिया गया जोलन गोस्वामी भारत की सबसे तीज गेंदबास है जोलन ने 122 किलोमेटर प्रति घंटे की रफ़तार से गेंदबासी की है विश्व में सबसे तीज गेंदबासी करने का रिकॉर्ड आस्ट्रेलिया की पुर्वकर्केटर कैथरिन फिस्पैटरिक के नाम है कैथरिन सबसे तीज 125 किलोमेटर प्रति घंटे की रफ़तार से गेंदबासी करने वाली पहले महिला गेंदबास है जोलन गोस्वामी विश्व की दूसरी सबसे तीज गेंदबास मानी जाती है भारत के धर्ते पर एक से बढ़कर एक वीर पैदा हुए जिन्होंने अपने जज़बे और साहस से देश का मान बढ़ाया है ऐसे ही एक वीर थे मेजर रामा स्वामी परमेश्वरन ये वो योधा थे जिन्होंने श्रीलंका में विजयपत का फिराई और वीर गती को प्राप्त हुए मेजर रामास्वामी परमेश्वरम श्रीलंका की उप्रेशन पवन में शहीद हो गए और उन्होंने भारत सरकार का युदकाल में दिया जाने वाला सरवश्रिश्ष सम्मान परमेर चक्र प्राप्त किया आज ही के दिन 1987 में उनका निधन हुआ था मेजर रामास्वामी परमेश्वरम का जन्म 13 सितंबर 1946 को बॉंबे महाराष्ट में हुआ था उनके पिता का नाम कियेस रामास्वामी और मा का नाम चानकी था उन्होंने स्कूली पढ़ाई S.I.S. हाई स्कूल मुंबई से 1963 में की उसके बाद 1968 में S.I.S. कॉलेज से विज्ञान में ग्रेज़ेशन किया मेजर रामास्वामी 1971 के युद में पाकिस्तान के खिलाफ लडने वाले सैनिकों के साहस और बलिदान से प्रेरित थे इसलिए उन्होंने 1971 में ओफिसर्स ट्रेनिंग अकैडमी जॉइन की वहाँ से 16 जून 1972 में वहाँ पास हुए इसके बाद भारतिय थलसेना की सबसे विख्यात 15 महार रेजिमेंट में वहाँ कमीशन ओफिसर के तौर पर नियोक्त हुए वहाँ उन्होंने 8 सालों तक अपने सेवादी जिसके बाद उनको पाच महार में ले लिया गया 15 महार और 5 महार बटालियन के दौरान मेजर परमेश्वरन ने पुर्वत्तर के क्षेतर में कई उग्रवादी निरोधी अभ्यानों में हसालिया जल्द ही अपने मस्बूत संकल्प और नेतृत्र के लिए वह मशूर हो गया परमेश्वरन के जवान उनको प्यार से परी साहिब कहते थी उनकी यूनिट ने जब कभी भी किसी चुनाथी पूर्णम मिशन को अंजाम दिया उसमें वह आगया के रहे उनकी बहादुरी, साहस और धुरुन निश्य की चर्चा सबकी जुबान पर थी इसका असर यह हुआ कि जब श्री लंका में भारतिय थलसीना की और से ओपरेशन पवन लॉंच किया गया तो मेजर परमेश्वरन को आठ महार बटालियन में अपनी सेवा देने के लिए चुना गया आठ महार ही पहली बटालियन थी जिसे 1987 में श्री लंका फिजा गया था मशूर कतिक डैंसर सितारा देवी को कौन नहीं जानता होगा सितारा देवी की काम्याबी के पीछे एक लंबा संकर्श रहा भारत के लावा सितारा देवी ने विदेशों में भी अपने नृत्य का चादू बिखेरा आज ही के दिन 2014 में उनका निधन हुआ था सितारा देवी का जन्म आठ नवंबर 1920 को कलकता में हुआ था 16 साल की उम्रों में ही सितारा देवी को नृत्य समरागिनी का खिताब में लगया था ये खिताब उन्हें रविन रनाट टेगौर नी दिया था सितारा देवी के पिता सुकदेव महाराज भी एक कतक डैंसर थे साथ ही उन्हें संस्कुत भाषा का विद्वान भी कहा जाता था सुकदेव महाराज नहीं अपनी बेटी को नृत्य सिखाया इस वजह से समाज में उनकी काफी आलोचना भी हुई थी इसके बावजुद सुकदेव महाराज और उनकी बेटी सितारा देवी ने हार नहीं मानी सितारा को लोग प्रोस्टिट्यूट कहकर भी बुलाने लगे थी तब पिता सुकदेव ने कहा था जब राधा कृष्ण के लिए डांस कर सकती है तो मेरी बेटी क्यों नहीं बहिशकार के बाद महाराज जी ने अपना घर बदल दिया था फिर उन्होंने एक डांसिंग स्कूल शुरू किया जहाँ वेश्याओ के बच्चों को दाखिला दिया कम उम्रों से हिन रुत्य की शिक्षाल लेने वाली सितारा देवी दस साल की उम्र में ही सोलो परफॉर्मन्स तेरी लगी थी मुंबई आने के बाद सितारा देवी ने आतिया बेगम पैलस में कथक की प्रसुती थी इस कारेक्रम में रवेदनार टैगोर, सरोजनी नाइडू और पारसी परोपकारी सर कोवाज से जहांगिर शामिल थे सितारा देवी ने कुछ फिल्मों में भी काम किया उनकी डेब्यू फिल्म औरत का दिल थी इसके अलावा उन्होंने नगीना, रोटी, वतन और अंजली जैसे फिल्मों में भी परफॉर्म किया BCN News के दिन विशेश कारेक्रम में फिल्हार अतना ही SCN और खबरों से चुड़े रहने के लिए देख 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 रहिए BCN News नमस्कार